तो मिल रहे हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी tandoori aloo chaat की रेसिपी। यकीन मानिए बहुत ही tasty और यम्मी सी चाट बनती है। इसके बाद आप और फ्राइड चाट खाना भूल जाएंगे अगर एक बार आपने ये चाट ट्राई कर ली। तो नमस्ते दोस्तों, VS किचन में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये chatpati चाट की रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये चार उबले हुए आलू लिए हैं। देखिए इस तरह से मैंने पीस कट कर लिए थे, एक आलू मैंने छोड़ दिया था तो मैं अभी आपको काट के दिखा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरह से इसके पीस काट लेंगे। तो यहाँ पे जो इसकी स्लाइस है आपने मोटी मोटी रखनी है, पतली नहीं करनी है, क्योंकि हम इन्हें स्टिक्स में लगाएंगे तो इतना मोटा होना चाहिए जो अपना पीस होगा। तो लीजिए अब हम करते हैं आगे की तैयारी। मैंने आलू सारे काट लिए हैं। यहाँ पे मैंने ली है एक स्टिक। तो स्टिक में हम इस तरह से एक एक करके पीस लगा देंगे। और अगर आप लगाना चाहें तो इसमें प्याज और शिमला मिर्च भी लगा सकते हैं, पर मैं सिर्फ यहाँ पे आलू की चाट बना रही हूँ, tandoori aloo की, तो इसलिए मैंने सिर्फ आलू लिया है। तो इस तरह से जितनी भी आपको स्टिक में लगे कि आलू के पीस आराम से सिक जाएंगे उतने ही आप लगा लें, क्योंकि हम इसे गैस पे नहीं सेकेंगे, ना इसे फ्राई करेंगे, हम इसे चूल्हे पे भूनेंगे। तो देखिए मैंने एक स्टिक पे छः आलू के स्लाइस लगा लिए हैं। तो ऊपर से मैं इसे ग्रीस कर रही हूँ देसी घी के साथ। आप चाहे तो बटर के साथ भी कर सकते हैं या कुकिंग ऑयल के साथ भी कर सकते हैं, जो भी आप खाते हो। बस हल्का हल्का सा ग्रीस कर ले, इससे क्या है कि बहुत ही बढ़िया से हमारे आलू है जो भुन के रेडी हो जाएंगे। वैसे बिना ऑयल के भी सिक जाएंगे। तो लीजिए यहाँ पे मैंने ये चूल्हा लिया है, सिगड़ी चूल्हा जो भी आप बोलते हो। आपके पास छोटा सा तंदूर हो तो उस पर भी ये बना सकते हैं। तो इस तरह से स्टिक हम आँच के ऊपर रख देंगे। तो इतनी देर हमारे वो स्टिक के आलू सिक रहे हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरी स्टिक रेडी कर रही हूँ। इसमें मैंने आलू के पीसेस लगा लिए हैं और ऊपर से हम थोड़ा-थोड़ा घी लगा देंगे। बहुत ही आसानी से और फटाफट हमारी ये tasty सी भुनी हुई aloo chaat बन के रेडी हो जाएगी। तो लीजिए ये भी हम यहाँ साइड में रख देंगे। तो देखिए आप देख पा रहे हैं वो जो पहले वाली स्टिक थी तो आलू कितने बढ़िया से हमारे भुन गए हैं। देखिए कितना क्रिस्प दिख रहा है आलू। तो इस तरह से पलट पलट के आप इन्हें सेक लें। तो इसी तरह से मैं ये सारी स्टिक्स इसमें लगा दूंगी। तो हम जब ये आलू सेकेंगे ना तो हम इनकी साइड पलटते रहेंगे। देखिए इस तरह से कितने बढ़िया से सिक गए हैं। देखिए कैसे लाल हो गए हैं आलू। तो इन्हें खाने का जो टेस्ट होगा ना बहुत ही अलग होगा। तो लीजिए हमारे ये सारे जो आलू हैं वो अच्छे से भुन गए हैं। आप देख पा रहे हैं कितने बढ़िया क्रिस्प हो गए हैं ये। तो अब हम इन्हें उतार लेंगे, एक प्लेट में निकाल लेंगे।
एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, तभी पता चलेगा कितनी tasty aloo chaat बन के रेडी होती है। तो लीजिए अब हम करते हैं ग्रेवी की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने एक कप लिया है दही दही आप फ्रेश लें। तो इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच मलाई। मलाई भी फ्रेश लें, हमारे घर के दूध की मलाई का दूध की मलाई है। तो फ्रेश मलाई लें, फ्रेश दही लें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें काला नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर और ये लिया है हमने धनिया और पुदीने की चटनी। यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाल लिया है। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो उसको और ज़्यादा डाल सकते हैं। और इसे हम मिक्स कर लेंगे दही में अच्छे से, सारे ये मसाले और चटनी अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। देखिए कितनी गाढ़ी क्रीमी हमारी ये दही बन के रेडी हो गई है चाट के लिए। तो लीजिए, जो हमने आलू भून लिए थे वो स्टिक से निकाल के हम इसमें डाल देंगे। दही में डाल के जो है इस पे आलू में अच्छे से अंदर तक फ्लेवर चला जाएगा, अच्छे से मैरिनेट हो जाएगी। अगर आप चाहे इस तरह से नहीं डालना चाहते तो प्लेट में आलू लगा के भून के और ऊपर से दही डाल सकते हैं ये। तो लीजिए, ये हमारे अच्छे से हो गया मिक्स। तो देखिए कितनी बढ़िया टेम्पटिंग सी चाट लग रही है। तो अभी हम इसे प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो ऊपर से मैं थोड़ा सा दही इसमें और डाल दूंगी, लीजिए। और अब हम इसमें डाल देंगे ऊपर से ग्रीन चटनी। यहाँ पे हम इमली की चटनी का यूज़ नहीं कर रहे, अगर आप खाना पसंद करते तो डाल सकते हैं। तो ऊपर से थोड़ा सा डाल दिया मैंने काला नमक, थोड़ी सी स्प्रिंकल कर दिया हमने लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे लिया है हमने भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा ले लिया हमने चाट मसाला। तो देखिए कितने कम मसाले में हमारी कितनी tasty और यम्मी सी चाट बन के रेडी हो गई है। देखिए, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो आप भी इस तरीके से बना के देखिएगा tandoori aloo chaat. अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो कल फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।